हेलो दोस्तों, मेरे चैनल sukh samridhi upay में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज मैं कुछ ऐसी बातें बताऊंगी जिसे हमें कदापि अपने फ्रिज में नहीं रखनी चाहिए। दोस्तों, क्या होता है, हम खाना बनाते हैं, आटा बच जाता है, तो सुबह से शाम तक के लिए तो हम आटा रख सकते हैं, लेकिन हम कभी-कभी क्या होता है, रात को भी आटा फ्रिज में रख देते हैं। कहते हैं दोस्तों, आटा जो बासी आटा होता है, अगर हम रात भर ओवरनाइट हम फ्रिज में रख देते हैं तो नकारात्मक शक्तियां हमारे घर में जन्म लेने लगती हैं। दैविक शक्तियां जो होती हैं वहाँ से ख़त्म होने लगती हैं और नकारात्मकता हमारे घर में आने लगती है, जिससे हमारे घर में बीमारियां, धन की कमी और बहुत सारी परेशानियां उत्पन्न हो जाती हैं। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें कदापि नहीं रखनी चाहिए दोस्तों, उनमें से ही है नींबू और मिर्च। नींबू मिर्च कभी भी हमें फ्रिज में साथ-साथ कदापि नहीं रखनी चाहिए। दोस्तों, कहते हैं नींबू मिर्च जो होती है वो केवल हमें मेन गेट पर ही लगाई जाती है। आपको बता दें कि मेन गेट पर इसे लगाने का क्या फ़ायदा होता है। दोस्तों, जो दरिद्रता है वो नींबू मिर्च उसे अट्रैक्ट करती है। जब अट्रैक्ट करती है तो नींबू मिर्च द्वार पर ही उसे रोक लेती है, हमारे घर में आने नहीं देती है। किसी की बुरी नज़र होती है तो उसे भी वो वहीं पर रोक लेती है, वहीं पर उसे सोख लेती है नींबू से। और मिर्च में इतनी शक्ति होती है, वो दोनों को ही अपनी ओर खींचती है और हमारे घर में प्रवेश नहीं हो पाता इन चीज़ों का। तो दोस्तों, फ्रिज में हमें ये दोनों चीज़ें एक साथ नहीं रखनी चाहिए। आप सोच रहे होंगे कि हम नींबू मिर्च खाना बंद कर दें क्या? ऐसा नहीं है दोस्तों, आप नींबू भी लाइए, मिर्च भी लाइए, लेकिन एक साथ अपने फ्रिज में कभी नहीं रखिए। अगर आप एक साथ रख देंगे तो ये समझ लीजिए आपको बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो नींबू मिर्च आप जब भी लाइए तो कुछ ऐसी ऊपर नीचे दूरी पर रखिए इन्हें कि एक दूसरे से अट्रैक्ट ना कर पाए। क्योंकि क्या होता है दोस्तों, जब नींबू मिर्च हम एक साथ रख देते हैं तो वो दरिद्रता को खींचती है। हम द्वार पर लगाते हैं तो द्वार पर ही वो रुक जाती है, लेकिन जब हम अपने घर में लगाते हैं तो वो घर तक खींची चली आती है। तो आपको कभी भी अपने फ्रिज में ये चीज़ें नहीं रखनी चाहिए। कभी-कभी क्या करते हैं हम, बासी सामान अपने फ्रिज में बहुत दिनों तक लग, लग रखे रखते हैं। उससे क्या होता है, बासी चीज़ों से हमारे घर की नेगेटिविटी बढ़ने लगती है। कभी भी जो बासी सामान है, ख़राब सामान हो गया है, उसे फ्रिज में से तुरंत हटा देना चाहिए, नहीं तो आपके घर में बीमारियां घर कर जाएंगी और आपको पता भी नहीं लगेगा कि पैसा कहाँ जा रहा है, आ रहा है और जा रहा है। तो आप अब क्या कर सकते हैं, नींबू मिर्च ऊपर नीचे रख दीजिए। और जो आपके फ्रिज में बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो पड़ी हैं और आप ध्यान ही नहीं दे रहे कि ये सड़ रही हैं, क्या हो रहा है, सूखी सब्जी, गंदी सब्जी पड़ी है फ्रिज में ही और आपने ध्यान नहीं दिया, इससे नेगेटिविटी आपके घर में आने लगेगी और परेशानियां इतनी हो जाएंगी कि आपको पता ही नहीं चलेगा। तो समय समय पर आपको फ्रिज की सफाई ज़रूर कर लेनी चाहिए और इन चीज़ों को भूल कर भी। आटा जो होता है दोस्तों पिंड बन जाता है, वो अगर आप रात में रख लेते हैं उसको बाद में आप अगर उसका सेवन करते हैं तो बहुत ज़्यादा वो परेशानियां देने लगता है। पेट से ही सारी बीमारियां जुड़ी होती हैं। सबसे ज़्यादा जो अटैक करता है ये चीज़ें पेट पर ही करती हैं। खाने की चीज़ें जो होती हैं पेट पर ही करती हैं और पेट की परेशानी होते ही पूरा शरीर जो होता है वो बीमारियों से घिर जाता है। तो कदापि ऐसी चीज़ आपको फ्रिज में नहीं रखनी चाहिए। आज मैंने पूरी आपको जानकारी देना चाहिए दोस्तों। video उपयोगी लगे तो लाइक subscribe जरूर कर लीजिएगा, जिससे आगे video मिलती रहे। कमेंट में जय माँ लक्ष्मी श्रद्धा भाव से जरूर लिखिएगा दोस्तों। और बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो मैंने अपनी video में दी है, ज़रूर देखिएगा दोस्तों। और जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिखिएगा। जय माँ लक्ष्मी।